Hello everyone, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Weather & Climate के बारे में। जो भी एटमॉस्फेरिक जो एलिमेंट्स होते हैं वो ह्यूमन बींग्स को, वेजिटेशंस को और एनिमल्स को इफेक्ट करते हैं और इन्हीं के इफेक्शंस के डिस्ट्रीब्यूशन को ही हम बताएंगे कि वेदर क्या होता है और क्लाइमेट क्या होता है, कि दोनों में क्या डिफ्रेंशिएशन होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेदर की, कि वेदर होता क्या है, हम किस कंडीशन को वेदर कहेंगे। वेदर जो भी होता है कि जो एटमॉस्फेरिक जो एलिमेंट्स होते हैं, अब एलिमेंट्स कौन-कौन से होते हैं जिसमें आते हैं precipitation, insolation, temperature, air pressure, wind, clouds. तो ये जब भी किसी भी एक एरिया को इफेक्ट करते हैं तो ये मिलकर इफेक्ट नहीं करते, इनकी क्रिया में प्रतिक्रिया होती है, यानी कि एक दूसरे के सहायक होते हैं, लेकिन एक साथ इफेक्ट नहीं करते हैं। और जब इनके एलिमेंट, इन सभी एलिमेंट्स में से एक एलिमेंट ज़्यादा इफेक्ट करता है किसी एक छोटे एरिया को, एक छोटे टाइम पीरियड पर, मीन्स हम बता सकते हैं कि पॉइंट ऑफ टाइम पर जब जो चेंजेस आएंगे, जो इफेक्ट होगा Atmospheric Elements का, तो उस एलिमेंट्स के इफेक्ट को ही हम क्या कहेंगे, वेदर। वेदर का कोई स्थायी रूप नहीं होता, वेदर में चेंजेस आते रहते हैं। तो जो वेदर होता है उसकी जो टाइम पीरियड होता है वो एक दिन का भी हो सकता है और एक सप्ताह का भी हो सकता है। क्योंकि हम देखते हैं कई बार सुबह उठे एक अच्छी धूप निकली हुई है, हम उसको कहेंगे सनी वेदर। उसके बाद में देखा क्लाउड्स आ गए तो क्लाउडी वेदर हो गया। उसके बाद में बारिश होने लगी तो उसको हम कहेंगे रेनी वेदर। तो एक ही दिन में तीन कंडीशंस बदली तो उसे हम कहेंगे मौसम बदल रहा है। तो अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि जो एलिमेंट्स थे उनमें से सबसे पहले सन ने अपना इफेक्ट दिखाया तो सनी वेदर हो गया। उसके बाद विंड, जो क्लाउड्स ने अपना इफेक्ट ज़्यादा दिखाया तो उसको क्लाउडी वेदर हो गया। और लास्टली रेन ने, ने अपना इफेक्ट ज़्यादा दिखाया तो वो हो गया रेनी वेदर। इसी तरह जो ये इतने भी एलिमेंट्स होते हैं उनके बेसिस पर ही हम वेदर को डिफाइन करते हैं। जैसे हम बात करें, सबसे पहले बात करते हैं जो एलिमेंट्स के इफेक्ट को दिखाते हैं कि Insolation, कि सन जब अपनी चरम सीमा पर होता है, जब अपनी हीट अर्थ को ज़्यादा देता है, सन पूरा चमकता है, तेज धूप होती है, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, सनी वेदर। जब क्लाउड्स ज़्यादा अपना इफेक्ट दिखाते हैं और बादल छा जाते हैं और सन के इफेक्ट को कम कर देते हैं तो उस कंडीशन को हम क्लाउडी वेदर कह देते हैं। जब मौसम में नमी होती है, यानी कि जो एयर होती है उसमें मॉइस्चर ज़्यादा होता है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा आ जाती है, तो उस वेदर को हम नाम दे देते हैं ह्यूमिड वेदर।
साथ में जब हीट यानी कि सन का जो इफेक्ट है वो भी हो और साथ में ह्यूमिडिटी भी होती है कि जो वायु है उसमें नमी भी ज़्यादा होती है और साथ में तेज धूप भी होती है, तो उस कंडीशन को नाम दिया जाता है स्लटरी वेदर। क्लाउड्स जब आ जाते हैं तो उसको क्लाउडी वेदर कहेंगे। जब Winds अपना इफेक्ट ज़्यादा दिखाती हैं, बाकी सबके इफेक्ट को कम कर देती हैं, तो उस सिचुएशन को क्या कहा जाता है? विंडी वेदर। इस तरह जो भी एटमॉस्फेरिक जो कंडीशंस हैं जो एलिमेंट्स के इफेक्ट को ज़्यादा दिखाती हैं, शो करती हैं और एक एलिमेंट के इफेक्ट को ज़्यादा दिखाती हैं, तो उसे हम कहते हैं वेदर। अब साथ में हम बात करते हैं क्लाइमेट की कि क्लाइमेट किसे कहेंगे। क्लाइमेट वही होता है कि जो एटमॉस्फेरिक जो कंडीशंस होती हैं या जो एलिमेंट्स होते हैं वो अपना इफेक्ट एक साथ दिखाते हैं। जैसे हम बात कर रहे थे कौन कौन से एलिमेंट्स, Precipitation हो गया उसमें, temperature, Air Pressure, Winds, Insolation. तो जब ये सभी मतलब एक एवरेज निकाली जाती है एक लॉन्ग टाइम पीरियड पर, पीरियड ऑफ टाइम में एक बड़े एरिया पर जब सभी Atmospheric Elements के एवरेज निकाली जाती है और साथ में सीजन्स, जैसे फोर सीजन्स इंपॉर्टेंट हैं, summer season, winter season, rainy और ऑटम सीजन। तो जब इन सब के इफेक्ट को निकाला जाता है, यानी कि एक एवरेज निकाली जाती है सीजन्स के इफेक्ट को भी और एटमॉस्फेरिक जो एलिमेंट्स हैं उनके इफेक्ट को भी, उन सभी के इफेक्ट को एक लॉन्ग टाइम पीरियड के बाद टेन ईयर में, थर्टी ईयर्स भी हो सकता है, फिफ्टी ईयर्स भी हो सकते हैं, कि उनमें उनके सभी जितने भी एलिमेंट्स थे उनके इफेक्ट को भी और साथ में सीजन्स के इफेक्ट का जब एवरेज निकालकर इकट्ठा करके स्टडी की जाती है तो आंकड़े जो इकट्ठे किए जाते हैं उन्हीं को हम क्या नाम देते हैं, क्लाइमेट। तो शॉर्टली अगर हम बात करें कि वेदर और क्लाइमेट में डिफरेंशिएशन क्या है, तो वो स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि एक पॉइंट ऑफ टाइम पर छोटे एरिया में जब एलिमेंट्स में से एक एलिमेंट अपना इफेक्ट ज़्यादा दिखाता है तो उस सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, वेदर। वेदर में चेंजेस आते रहते हैं, यानी कि स्थायी नहीं है, बदलता रहता है। टाइम पीरियड इसमें one day to seven day तक हो सकता है, टेन डेज तक हो सकता है। एक ही दिन में भी कई बार मौसम की परिस्थितियां बदलती रहती हैं। तो ये तो बात कर ली हमने वेदर की। साथ में हम बात करते हैं क्लाइमेट। क्लाइमेट होता है कि एक पीरियड ऑफ टाइम में एक बड़े एरिया पर जब स्टडी करके आंकड़े इकट्ठे किए जाते हैं तो उनको हम कहते हैं क्लाइमेट। एवरेज निकाली जाती है सीजन्स के बेसिस पर और जो Atmospheric Elements है उनके बेसिस पर। क्लाइमेट जो होता है वो जल्दी से बदलता नहीं है, यानी कि बहुत एक लॉन्ग टाइम पीरियड के बाद उसमें चेंजेस देखने को मिलते हैं, इतनी जल्दी इफेक्ट नहीं आता, वो स्थायी रूप में ही होता है।
एक हम अगर साथ में बात करें कि जो वेदर है वो एक ही एरिया में, यानी कि एक ही देश में, जैसे भारत में अलग-अलग जगह अलग-अलग वेदर मिलेगा। कई बार सिचुएशन ये आ जाती है कि एक डिस्ट्रिक्ट में भी अलग-अलग एरिया में, छोटे-छोटे एरियाज में भी अलग-अलग मौसम देखने को मिलता है। जैसे पिछले कुछ दिनों में भी कहीं बारिश हो रही थी, कहीं तेज धूप निकल रही थी, कहीं ओलावृष्टि हो रही थी, तो वो सब मौसम में बदलाव आ रहे थे। जबकि जो जलवायु होती है वो एक लंबे टाइम पीरियड के बाद ही चेंजेस आते हैं। तो ये हमने इनमें दोनों में डिफ्रेंशिएशन देखा कि हम वेदर किसे कहेंगे और क्लाइमेट किसे कहेंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि जो Five Basic Elements जो कि इंग्रेडिएंट्स की तरह काम करते हैं वेदर और क्लाइमेट दोनों में, तो उनमें हम सबसे पहले जानेंगे Insolation को। Insolation होता है कि जब सन की एनर्जी अर्थ पर रिसीव होती है, तो जब सन से डायरेक्ट वो अर्थ पर आती है तो उसे हम कहते हैं Solar Energy की रिसीविंग को Insolation. और जब वही एनर्जी अर्थ से टकराकर वापस जाती है तो उसको कहा जाता है टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, क्योंकि वो टेरेस्ट्रियल एरिया से जाती है। इसके ऊपर आपको पूरी वीडियो Insolation और एल्बिडो के नाम से जो वीडियोस मैंने डाली हुई हैं आप उनको देख सकते हैं, वहां से आप इनको अच्छे से समझ पाएंगे कि Insolation कैसे इफेक्ट करता है। तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे कि Insolation जो है वो किसी भी एरिया की वेदर और क्लाइमेट को किस तरह से इफेक्ट करता है, कि जहां पर Insolation ज़्यादा होगा, सन की एनर्जी ज़्यादा रिसीव होगी, वहां का टेम्परेचर भी हाई होगा। अब टेम्परेचर हाई होगा तो उसके कारण वहाँ की जलवायु भी गर्म हो जाएगी, कि एक लॉन्ग टाइम पीरियड तक अगर Insolation मिलती रहेगी तो एवरेज क्या निकल के आएगी कि वो एक गर्म जलवायु में आ जाएगा। वहीं अगर डेली बेसिस पे बात करें तो Insolation की जो आती है, रिसीव होती है, यानी कि हीट जो मिलती रहती है, तो वो वहाँ के मौसम को भी गर्मी देती है, गर्म कर देती है। तो इस तरह से जो Solar Energy है वो क्लाइमेट और वेदर दोनों को इफेक्ट करती है। सेकेंड एलिमेंट इसमें क्या आता है, वो आता है हमारा टेम्परेचर। कि जो टेम्परेचर हमने स्टार्टिंग में भी बात की थी कि Insolation से भी इफेक्ट होता है, वो अभी हमने डिफाइन किया था कि टेम्परेचर भी किसी भी एरिया के वेदर और क्लाइमेट को काफ़ी इफेक्ट करता है, डिसाइड करता है कि किसी भी एरिया में किस तरह का मौसम होगा, ठंडा होगा, गर्म होगा, वो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। अब अगर हम बात करें इसमें सेकंड इंग्रेडिएंट की कि कौन सा आता है कि जो टेम्परेचर को भी इफेक्ट करता है, तो फर्स्ट उसमें Insolation हो गया। सेकंड इसमें आता है समुद्र तट से दूरी, कि किसी भी एरिया की समुद्र तट से दूरी वहां के क्लाइमेट और वेदर को इफेक्ट करती है। वो किस तरह से कि जो एरिया यानी कि कोस्टल एरिया जो भी होते हैं वहां की जलवायु और मौसम कैसा मिलता है, समान मिलता है, यानी कि उनमें ज़्यादा बदलाव देखने को नहीं मिलते। बजाय इसके जो टेरेस्ट्रियल एरियाज होते हैं यानी कि समुद्र से जो दूर होते हैं वहाँ पर Insolation का इफेक्ट ज़्यादा होता है, अर्थ ज़्यादा हीट को रिसीव करती है और रेडिएशन भी ज़्यादा छोड़ती है, इसके कारण वहाँ पर गर्मी ज़्यादा पाई जाती है, जिससे कि वहाँ का तापमान बढ़ जाता है और वहाँ की जलवायु और जो वेदर है उस पर दोनों पर इफेक्ट डालता है।
जैसे हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हैं कि जो भारत के जो कोस्टल एरियाज हैं लाइक केरल, तमिलनाडु, यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि जो मौसम है वो समान सा ही रहता है, ना ज़्यादा गर्मी का इफेक्ट होता है और ना ही ज़्यादा सर्दी होती है वहाँ पे। जबकि जो राजस्थान का जो एरिया है, यानी कि भारत के जो पश्चिमी एरियाज हैं, वहाँ पर टेरेस्ट्रियल ज़्यादा है, एक वहाँ पर रेत ज़्यादा पाई जाती है। रेत Insolation को काफ़ी मतलब ज़्यादा रिसीव करती है कि जो हीट मिलती है सन से उसको काफ़ी ज़्यादा रिसीव करती है और वो अर्थ को ज़्यादा गर्म करती है। तभी हम देखते हैं कि जो भारत के जो राजस्थान की जो जलवायु बताई जाती है वो कैसी हॉट एंड ड्राई बताई जाती है, जबकि कोस्टल एरियाज़ की जलवायु समान रहती है वहाँ पे, यानी कि ह्यूमिडिटी ज़्यादा मिलती है, जबकि उनमें गर्मी या सर्दी का इफेक्ट कम देखने को मिलता है। थर्ड जो इंग्रेडिएंट्स है जिसकी हम बात कर सकते हैं जो क्लाइमेट और वेदर दोनों को इफेक्ट करता है टेम्परेचर में, तो उसमें हम बताएंगे समुद्र तल से ऊंचाई की जो भी Altitude जिसको हम कहते हैं कि जिस भी एरिया की जो समुद्र तल से जितनी ज़्यादा ऊंचाई पर जाते जाएंगे वहाँ के तापमान में गिरावट मिलती जाएगी। तो जब जो दूरी होती है वो अगर 165 मीटर की ऊंचाई पर जाते हैं तो तापमान में 1 डिग्री सेल्सियस की डिक्रीजन देखने को मिलता है। यही इफेक्ट करता है किसी भी एरिया की जलवायु और क्लाइमेट को भी, सॉरी वेदर और क्लाइमेट दोनों को। तो यहाँ पे कैसे इफेक्ट करता है वो कि हम देखते हैं कि जो जालंधर है और शिमला दोनों सिटीज जो भारत की हैं वो एक ही लैटिट्यूड पर हैं, लेकिन क्या है कि वहाँ से दूरी कि वो शिमला ऊंचाई पर है जबकि जालंधर के जो लैटिट्यूड है वो डाउन आते हैं, लेकिन वहाँ के टेम्परेचर में काफ़ी मतलब गिरावट देखने को मिलती है शिमला के में, क्योंकि समुद्र तल से ऊंचाई पर हो गया कि जितनी ऊंचाई पर जाएंगे उतना ही टेम्परेचर डिक्रीज होगा। तो ये भी क्लाइमेट और वेदर को इफेक्ट करता है, क्योंकि जितना ज़्यादा ऊंचाई पर जाएंगे टेम्परेचर कम होगा, टेम्परेचर कम होगा तो वहाँ की जलवायु कैसी आ जाएगी, ठंडी, और मौसम भी ठंडा ही मिलेगा। तो ये इस तरह से इफेक्ट करता है। एक इसी में हम टेम्परेचर में भी पॉइंट देख सकते हैं equator से दूरी, कि equator जो लाइन है उससे कोई भी जो लोकेशन है वो कितनी दूरी पर है, वो कैसे इफेक्ट करती है। कि जो सन की जो Insolation हम देखते हैं कि equator पर जो सन की रेजेज हैं वो सीधी पड़ती हैं, सीधी पड़ती हैं तो कम टाइम लेती हैं वो, जबकि पोल्स की तरफ दोनों तरफ जो सन की रेजेज हैं वो तिरछी जाती हैं तो उनमें जो टाइम लेती हैं वो भी ज़्यादा होता है। जो एनुअली जो Insolation की एवरेज निकाली जाती है वो जहाँ पर सीधी लाइनें पड़ती हैं, सन की रेजेज जहाँ पर सीधी पड़ती हैं वहाँ का Insolation ज़्यादा होता है, वहाँ का तापमान भी ज़्यादा होता है और वहाँ की जलवायु और मौसम गर्म पाए जाते हैं, बजाय किसके कि जो equator से ज़्यादा दूरी पर हैं Insolation यानी कि सन की रेजेज वहाँ पर तिरछी जाती हैं तो वहाँ का जो Insolation की एवरेज निकाली जाती है वो कम होती है और वहाँ की जलवायु और मौसम वहाँ पर कैसा मिलेगा, ठंडा मिलेगा। तो इस तरह ये इफेक्ट करते हैं।
एक इसी में लास्ट पॉइंट हम देख लेते हैं Land Slops, कि Land Slops कैसे इफेक्ट करते हैं। कि जैसे हम बात कर लेते हैं कि कोई भी लैंड स्लोप है, अगर वहाँ पे जैसे हम ये मान लेते हैं कि ये लैंड स्लोप इस तरह से है तो सन यहाँ पे है, अगर सन की रेजेज यहाँ पर सीधी पड़ेंगी तो यहाँ क्या होगा, हीट ज़्यादा मिलेगी और गर्मी ज़्यादा महसूस होगी। तो जो ये एरिया है यहाँ का मौसम भी गर्म मिलेगा और एक एनुअली जो इफेक्ट देखने को मिलेंगे, यानी कि क्लाइमेट को जब डिफाइन किया जाएगा तो वहाँ का क्लाइमेट भी गर्म ही मिलेगा। बजाय इसके जो स्लोप्स सन के अपोजिट होते हैं, यानी कि सन की रेजेज जहाँ पर नहीं पहुँच पाती निचले हिस्से पे, जैसे हम बात कर सकते हैं, तो यहाँ पर नहीं पहुँच पाती हैं, तो यहाँ पे क्या होगा कि सन की रेजेज नहीं जाने के कारण वहाँ का टेम्परेचर डाउन होता है। यही सेम सिचुएशंस होती हैं कि जो क्लाइमेट और वेदर को इफेक्ट करती हैं कि कौन से एरिया में मौसम कैसा रहेगा और वहाँ की जलवायु किस तरह की होगी। तो कंक्लूजन में हम क्या देख सकते हैं कि भाई वो चीज़ें कि क्लाइमेट को क्या इफेक्ट करता है। जैसे हम भारत की बात करें, अलग-अलग एरिया में अलग-अलग जो टेम्परेचर हैं या मौसम अलग-अलग देखने को मिलते हैं, क्लाइमेट भी है अलग-अलग मिलता है। जैसे कोस्टल एरियाज में ह्यूमिडिटी वाला जो वेदर भी मिलता है, क्लाइमेट भी वहाँ का कैसा ही डिफाइन किया जाता है, यानी कि आंकड़े निकाले जाते हैं कि ह्यूमिडिटी वाला वेदर है वहाँ पे। पश्चिमी जो एरियाज हैं जैसे राजस्थान है, वहाँ के क्लाइमेट कैसा मिलता है, हॉट एंड ड्राई मिलता है। और जो भारत के जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं या नॉर्दर्न जो सिचुएशंस हैं, हिमालयन जो रेंजेस हैं, वहाँ पर वेदर और क्लाइमेट दोनों ही कैसे मिलते हैं, ठंडे मिलते हैं, यानी कि वहाँ पर Insolation कम मिलता है, बर्फ़ ज़्यादा मिलती है, तो जो वेदर और क्लाइमेट वहाँ के ठंडे होते हैं। लेकिन फिर भी भारत का जो क्लाइमेट है वो मानसून टाइप क्लाइमेट कहा जाता है। वो कैसे? क्योंकि हमने बताया था स्टार्टिंग में कि हम वेदर सॉरी हम क्लाइमेट को कैसे डिफाइन करेंगे कि सीजनली, यानी कि जो चारों सीजन भारत के हैं उनकी एवरेज निकाली जाएगी, साथ में जितने भी जो एटमॉस्फेरिक जो एलिमेंट्स हैं उनके इफेक्ट को एक साथ डिफाइन किया जाएगा कि उनका कैसे इफेक्ट पड़ रहा है एक बड़े एरिया पर। उसी कंडीशन को देखते हुए भारत की जो जलवायु घोषित की गई है वो कैसी मानसून टाइप जो जलवायु बताई जाती है। तो ये हमने बात की इसमें टेम्परेचर की। थर्ड जो इसका Basic Elements, इसमें हम बात करेंगे Air Pressure की, कि Air Pressure कैसे किसी भी एरिया के वेदर और क्लाइमेट को इफेक्ट करता है। हम बात कर रहे हैं Air Pressure की। जितनी भी एयर है एटमॉस्फेयर में जो एयर पाई जाती है उसमें वेट होता है, वजन होता है, उसी के कारण वो दबाव डालती है। उस दबाव के हुई क्या कहते हैं हम, वायु दाब या Air Pressure. सामान्य परिस्थितियों में समुद्र लेवल पर, यानी कि जो सी लेवल होता है उस पर अगर देखा जाए कि इस वायु का दबाव कितना होता है, वायु दाब कितना होता है, तो वो होता है 1013.25 मिलीबार।
Air pressure में हम सभी जानते हैं कि एयर का जो प्रेशर होता है वो high pressure to low pressure होता है, जो कि किसी भी एरिया के क्लाइमेट और वेदर दोनों को इफेक्ट करता है कि वहाँ पर वायुदाब की परिस्थितियाँ कैसी बनेंगी। फोर्थ इंग्रेडिएंट्स इसमें हम बात करेंगे Winds की, कि Winds क्या होती हैं। अब एयर और विंड दोनों में भी डिफ्रेंशिएशन होता है। हम विंड किसे कहेंगे? जब एयर एक स्थान से दूसरे स्थान पर फ्लो करती है तो उस फ्लो की जो सिचुएशन होती है उसको हम विंड कहते हैं। अब विंड का भी इफेक्ट हम सभी को पता है कि वो high pressure to low pressure में ही फ्लो करती है। उसी के कारण जो वेदर और क्लाइमेट में भी काफ़ी इफेक्ट देखने को मिलता है कि जो प्रेशर होता है एयर का वो किस तरह का है। अब जैसे हमने बात की थी कि जो भी व्यापारिक जो पवनें होती हैं, पछुआ पवनें होती हैं, ये सभी अपनी एक स्थिति के अनुसार ही बहती हैं, उसी में फ्लो करती हैं। इसके बारे में हम किसी अगली वीडियो में डिफाइन करेंगे क्योंकि ये काफ़ी लेंथी हो जाएगा अभी इसमें। फिफ्थ और लास्ट पॉइंट पे हम इसमें बात करेंगे Precipitation. Precipitation का अर्थ होता है कि वर्षण, जिसको हम किसे कहेंगे? जब अर्थ पर वाटर रिसीव होता है, वो चाहे किसी भी परिस्थिति में या किसी भी स्थिति में आए, उसको हम क्या कहेंगे? वर्षण या Precipitation. अब जैसे हम बात कर रहे हैं रेनफॉल, स्नोफॉल, हेलफॉल, स्लीट, तो जब ये यानी कि हम बात करें कि चाहे वो ओस के रूप में अर्थ पर रिसीव हो, बादल यानी कि वर्षा का जो जल होता है उसके रूप में अगर आए वो, या फिर ओलों के रूप में बर्फ गिरे, तो इस टाइप में हम बता सकते हैं कि जिस भी स्थिति में अर्थ पर जब वाटर रिसीव होता है तो उसे हम कहते हैं Precipitation, जो कि किसी भी एरिया के वेदर को तो इफेक्ट करेगा ही करेगा क्योंकि वहां पर इफेक्ट देखने को मिलेगा, साथ ही क्लाइमेट को भी इफेक्ट करता है क्योंकि एक लॉन्ग टाइम पीरियड के बाद में वहाँ के क्लाइमेट में भी चेंजेस देखने को मिलते हैं अगर Precipitation वहाँ के इफेक्ट करता है तो। तो ये हमने बात की Precipitation और इसके जो फाइव बेसिक जो एलिमेंट्स थे कि जो वेदर और क्लाइमेट के इंग्रेडिएंट की तरह जो काम करते हैं उनके बारे में। एक बेसिक सा पॉइंट और आता है कि Human Activities, Human Activities भी काफ़ी इफेक्ट करते किसी भी एरिया के वेदर और क्लाइमेट को। वेदर को कैसे करेंगे कि भाई Human Activities है, जैसे फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, या जितनी भी जैसे हम बता सकते हैं पॉल्यूशन ज़्यादा फैल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का ज़्यादा उत्पादन हो रहा है, तो उससे क्या होगा कि टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो गर्मी होगी, गर्मी होगी तो हम क्या कहेंगे मौसम गर्म हो गया। अब उसको एक लॉन्ग टाइम पीरियड के बाद में लोकल एरिया के साथ साथ ग्लोबल एरिया पर भी इफेक्ट पड़ता है, उसको हम कहते हैं क्लाइमेट चेंजेस। जैसा कि आज की जो सिचुएशन बनी हुई है कि क्लाइमेट काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिल रहा है और काफ़ी बदल रहा है।
तो ये सभी भी किसमें आते हैं? Human Activities में ही आते हैं। Human Activities के कारण ही जो अर्बन एरियाज हैं वो एक, एक वॉर्म पॉकेट को इफेक्ट करते हैं, यानी कि वार्म पॉकेट बना रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस ज़्यादा उत्सर्जन कर रहे हैं, उसके कारण एरियाज में ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी महसूस की जा रही है, उसी को हम कहते हैं वार्म पॉकेट इफेक्ट। इसको एक और नाम से भी जाना जाता है। अगर आप जानते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं, और अगर आप नहीं जानते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक करें, वहाँ पे मैं इसका नाम ज़रूर दे दूँगी। तो इसी के साथ हम अपनी वीडियो को ख़त्म करते हैं। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें and subscribe my channel. Thank you so much and have a nice day.